नमस्कार, आपका स्वागत है Asia News India में, आपके साथ मैं पूनम। राजस्थान के नागौर में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने चुनावी सभा में कहा, कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने मेरे पिताजी को गाली दी। ये खड़गे को क्या हो गया है, वो तो ऐसे ना थे। गहलोत पायलट के बीच खींचतान पर चुटकी लेते हुए मोदी ने कहा कि दोनों के बीच बेमन से हाथ मिलाने की सेंचुरी हो गई है, लेकिन मन में अभी भी खटास है। लाल डायरी पर तंज कसते हुए उन्होंने कहा कि अभी बेटा लिखकर देने को तैयार है कि पापा की सरकार नहीं आएगी। मुख्यमंत्री का जादू बेटे पर भी नहीं चल पाया। इससे पहले मोदी ने जाट समाज के लोक देवता तेजाजी के मंदिर में पूजा अर्चना की। उन्होंने नागौर में भाजपा प्रत्याशी ज्योति मिर्धा सहित जिले की 10 विधानसभा सीटों के प्रत्याशियों के पक्ष में प्रचार किया। पिछले कई महीनों से राजस्थान की लाल डायरी की बड़ी चर्चा है। लाल डायरी में कांग्रेस के अपने नेता ने कांग्रेस के कुशासन की कथा को पूरे विस्तार से लिखा है। तभी तो मुख्यमंत्री का अपना बेटा ये लिखकर देने को तैयार है कि पापा की सरकार इस बार नहीं आने वाली। अरे गहलोत जी, आपका जादू आपके बेटे पर भी नहीं चल रहा। एक तरफ कांग्रेस के पास लूट का लाइसेंस है, वहीं दूसरी तरफ मोदी का गारंटी कार्ड है। आपका किस पर भरोसा है? मोदी के गारंटी कार्ड पर पूरा देश भरोसा करता है और उसे कुछ ठोस कारण है, हवाबाजी नहीं, जमीनी सच्चाई है। गारंटी पूरी करने के लिए समय का प्रत्येक पल दिन रात खपा दिए हैं। गारंटी दी थी कि जम्मू कश्मीर से 370 हटाएंगे, अयोध्या में राम मंदिर का निर्माण होगा, तीन तलाक खत्म करेंगे। ये सभी गारंटी मोदी ने पूरी कर दी है। कोरोना में भारत लोगों को टीके लगा रहा था, देश में वैक्सीन बनाई, लेकिन कांग्रेस के लोगों ने विदेशी टीके की मुहिम चलाई कि कितना भी पैसा लगे बाहर से लाओ। मुझे तो समझ नहीं आता कि विदेश से कांग्रेस को इशारा करने वाला कौन है। कांग्रेस टीके लगाने की मुहिम फेल करने पर जुटी थी ताकि हाहाकार मचे। आप सब लोगों के आशीर्वाद से कांग्रेस की साजिश को नाकाम कर दिया। जयपुर के गणपति प्लाजा से पैसा निकल रहा है, सचिवालय की अलमारी से सोना निकल रहा है। ये खजाना कांग्रेस का पाप है। ये सोने की ईंट मोदी बाहर निकाल रहा है। जिन्होंने देश को लूटा है उन्हें लौटाना पड़ेगा। कांग्रेस वाले मेरे ऊपर बौखलाए हुए हैं। इसी के साथ बने रहे Asia News India के साथ। धन्यवाद।